मनीषा कोइराला भारतीय सिनेमा का बड़ा नाम है और उन्होंने इंडस्ट्री को कई शानदार फ़िल्में दी हैं। अभिनेत्री ने बॉलीवुड के सलमान खान, शाहरुख खान, सनी देओल, आमिर खान, गोविंदा जैसे कई बड़े एक्टर के साथ काम किया है। उनका जन्म नेपाल में हुआ था, लेकिन पहचान भारत में मिली। अभिनेत्री ने तमिल, तेलुगु, बंगाली, मलयालम, कन्नड़, नेपाली और अंग्रेज़ी फ़िल्मों में भी काम किया है। एक दौर था जब निर्देशकों की पहली पसंद हुआ करती थी, लेकिन आखिर ऐसा क्या हुआ कि आज वो लगभग फ़िल्मों से दूर हैं। चलिए इसके बारे में आपको बताते हैं। अभिनेत्री मनीषा कोइराला नब्बे के दशक के दौरान अपने कैरियर के चरम पर बहुत लोकप्रिय थी। हिंदी हो या तमिल, वो हर जगह सुपरहिट साबित हुई। उन्होंने मणिरत्नम की बॉम्बे फ़िल्म से साउथ में शुरुआत की थी, जिसे दर्शकों ने खूब पसंद किया था। इसमें वो अरविंद स्वामी के साथ दिखी थी। वहीं हिंदी में उन्होंने सुभाष घई की फ़िल्म सौदागर से डेब्यू किया था, जिसमें दिलीप कुमार और राजकुमार लीड रोल में थे। फ़िल्म आज भी लोगों के दिलों पर राज करती है। अपनी पहली ही हिंदी फ़िल्म से वो रातों रात स्टार बन गई थी। साउथ और हिंदी में पहली बार में ही सक्सेस पाने के बाद अभिनेत्री के पास फ़िल्मों की लाइन लग गई थी। उन्नीस सौ चौरानबे में रिलीज़ हुई फ़िल्म 1942 अ लव स्टोरी में मनीषा के काम से फैंस दीवाने हो गए। उन्हें पहली तेलुगु फ़िल्म क्रिमिनल और आमिर खान के साथ अकेले हम अकेले तुम से ज़बरदस्त लोकप्रियता मिली। अभिनेत्री ने शाहरुख खान के साथ फ़िल्म दिल से और अजय देवगन के साथ कच्चे धागे में भी काम किया है। तब वो अभिनेत्री अपने कैरियर के पीक पर थी और सिनेमा में उनके नाम का डंका बजता था। तभी उन्होंने एक ऐसी गलती की जिसका खामियाजा उन्हें कई सालों तक भरना पड़ा। दरअसल साल 2000 के बाद मनीषा का कैरियर मुश्किल हालातों में थी, क्योंकि इसी बीच वो नशे की लत की शिकार हो गई थी। यही वो वक्त था जब वो नशे में चूर रहने लगी थी। उनकी इसी बुरी आदत ने उन्हें कई अच्छे ऑफर्स छीन लिए और जिनमें उन्होंने काम भी किया तो वो लगातार फ्लॉप होती रहीं। इस लत की शिकार वो एक दशक तक रहीं और साल 2012 में मनीषा कोइराला कैंसर की चपेट में आ गई। फिर तकरीबन चार साल तक उनका इलाज चला और नई ज़िंदगी को पाया। कैंसर की जंग जीतने के बाद मनीषा ने एक बार फिर कमबैक किया और अब वो फ़िल्मों में फिर से इक्का दुक्का फ़िल्मों में दिखने लगी हैं।